हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Patliputra University के जो भी बच्चे होंगे उनके लिए मैं इस स्पेशली इस वीडियो को बना रहा हूं कि आपको अपना ऑनर्स पेपर किस प्रकार से लिखना है, चाहे बाकी जो भी पेपर है उसको किस प्रकार से लिखना है। आप किसी भी स्ट्रीम से आप पढ़ रहे हो, चाहे बीए कर रहे हो, चाहे बीकॉम कर रहे हो, चाहे बीसीए कर रहे हो, चाहे बीबीएम कर रहे हो, लेकिन आपको अपना पेपर किस प्रकार से प्रेजेंट करना है टीचर के नज़रों में या फाइनल एग्जाम में, उस चीज़ को मैं आज के वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए, जरूर आपको कुछ ना कुछ प्रॉफिट होने वाला है। तो सबसे पहला जो आता है कि आपको एक ऐसा पेन लेना है, मतलब कि जो आप पहले से लिख रखे होगे। बहुत बच्चे ये गलती करते हैं, लेकिन आप एक चीज़ देखिएगा कि नया पेन आप जब भी अंदर कहीं लिखिएगा नया पेज पेन को लेकर कॉपी पे, तो वो पतला उगता है और उसे राइटिंग थोड़ा सा अच्छा नहीं उगता है, उसको थोड़ा सा लिखना पड़ता है, उसके बाद जाके आपका राइटिंग बनता है, ठीक है। तो नया पेन आपका स्पीड कम करता है, पहला चीज़ ये होता है। दूसरा, जितना पुराना पेन रहता है उतना फास्ट लिखता है और आदत पड़, पड़ गया रहता है। तो एग्जाम से पहले कम से कम प्रैक्टिस करिए, तो कम से कम 10 दिन पहले एक पेन खरीदिए, तीन या तीन या चार पेन ले लीजिए, लिंकलाइजर हो चाहे जो भी पेन आपके पास अवेलेबल, जो भी जिस पेन से आप लिखना पसंद करते हैं उसको लेके और एग्जाम से 4-5 दिन पहले प्रैक्टिस करिए लिखने का। लिखने का प्रैक्टिस करिए मतलब जो क्वेश्चन का आंसर आप लिख सकते हैं एग्जाम में, जिसका एग्जाम होगा उसका प्रैक्टिस करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का प्रैक्टिस करिएगा, ठीक है। तो इससे दो चीज़ होगा, एक तो आपका लिखने का प्रैक्टिस बनेगा, दूसरा आपका रिवीजन हो जाएगा जो भी एग्जाम आप देना चाहते होगे जिस स्ट्रीम के होगे, और तीसरा तीन फायदा होगा। तीसरा क्या होगा कि आपका जो पेन का इंक होगा वो भी थोड़ा सा खत्म होने लगेगा, ठीक है। तो आधा आधा अगर पेन सब तीनों चारों नया पेन को अगर लिख लीजिएगा तो एग्जाम के समय वो फास्ट लिखेगा और आपको पतला भी नहीं होगा, मतलब एक मीडियम बहुत अच्छा काम करता है। जो पुराना पेन होता है, आप लोग जो बच्चे पुराना पेन का बहुत पसंद करते होंगे लिखते समय, वो देखिएगा बहुत अच्छा राइटिंग में बैठता है, उससे बहुत फायदा भी होता है, ठीक है। ये तो पेन का बात है, बहुत बच्चे कहेंगे पेन कौन ये सब, नहीं, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इसलिए मैं आपको बताया। दूसरा चीज़ क्या है आपका कि आपको अपना पेपर जो आपको आपको मिलता है तो पेपर में आपका क्या होता है, जो पहला पेज रहता है ना वो आपका 10-15 मिनट लेके ऐसे ही चला जाता है भरने में, उसको आपको अच्छे से भरना है। 10 के जगह आपका 20 मिनट चला जाए कोई बात नहीं, क्योंकि आप पहला पेज जो आपको इन्फॉर्मेशन अपना देना रहता है उसमें अगर गलती से कुछ गलती मिस्टेक कर दीजिएगा ना, जैसे रोल नंबर में कुछ मिस्टेक कर दिए तो आपको फिर पेपर इधर उधर हो जाता है। तो आप कम से कम अपना पेपर को तो सिक्योर करिए कि जो लिख रहे हैं वो सही जगह पे जाए, तो इसलिए उसमें व्हाइटनर वगैरह नहीं लगना चाहिए और अच्छे से जहाँ 15 मिनट मिलते हैं वहाँ पे आप 20 मिनट भी ले सकते हैं और अच्छे से उसको भरिएगा, ठीक है। पहला एग्जाम में थोड़ा प्रॉब्लम होता है बहुत बच्चों को, लेकिन जब एक दो पेपर आप दे के आइएगा तो आप आसानी से उसको भर लीजिएगा, ठीक है। तीसरा जो मेन चीज आपको बताने वाले थे कि आपको जो पेपर आपको लिखने से पहले आपको मार्जिन छोड़ना है। मार्जिन मतलब ये बहुत बच्चे ये गलती करते हैं कि दोनों साइज मार्जिन छोड़ देते हैं, इधर भी छोड़ देते हैं पेपर में और इधर भी छोड़ देते हैं। तो उससे क्या होता है कि जो पेपर आपका चेक करते हैं वो, वो समझ जाता है कि ये बच्चा पेपर भरने का कोशिश कर रहा है। तो इस ऐसे ये गलती आपको नहीं करना है, सिर्फ एक साइड जिधर मार्जिन हम लोग नॉर्मली छोड़ते आते हैं पहले से इस साइड, उधर ही आपको मार्जिन छोड़ना है, इधर नहीं छोड़ना है, ठीक है।
ये तीसरा चीज, मार्जिन जरूर छोड़ना है, उससे पेपर आपका अच्छा दिखता है। और मार्जिन के बाहर जो मार्जिन छोड़ते हैं उसमें आपको क्या लिखना है, क्वेश्चन नंबर वन का आंसर, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर, ये सब लिखिएगा, ठीक है। इसके बाद आपका आता है कि आपको लिखना पड़ेगा कि नहीं, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आपको पेज भरना है कि नहीं। तो देखो पेपर आपको ग्रेजुएशन में पेज भरना रहता है, ठीक है। ये मैं नहीं कह सकता हूँ कि आप पॉइंट बाई पॉइंट लिख के आइएगा और तीस पेज का क्वेश्चन पेपर मिला है आपको, तो ये नहीं कि आप पंद्रह पेज लिख के आ गया तो आपका अच्छा नंबर आ जाएगा, नहीं, इस, इस भ्रम में आप मत रहिएगा, क्योंकि ग्रेजुएशन का पेपर आपका लाइन बाय लाइन चेक नहीं होता, वो पेपर का पेज देखते हैं कि कितना पेज में लिखा है। दूसरा आपका पॉइंट वो पढ़ने का उनके पास टाइम नहीं रहता, थोड़ा बहुत देखते हैं और पेज गिन के आपका नंबर मिल जाता है। ये रियलिटी आपको बता रहे हैं, कोई नहीं बताएगा, ठीक है। तो आपको पेज तो भरना ही पड़ेगा, साथ में आपको राइटिंग भी मेंटेन करना पड़ेगा। तो एक काम आप कर सकते हैं कि शुरुआत में जो क्वेश्चन आपको अच्छे से आता है तो एक घंटा में कम से कम एक या दो क्वेश्चन अच्छे राइटिंग में लिखिए, तीन चार पेज पांच पेज अच्छे राइटिंग से लिखिए, फिर बीच में थोड़ा तेजी में भी लिखिएगा तो आपका मैनेज हो जाता है। लास्ट में फिर लास्ट क्वेश्चन आप थोड़ा सा राइटिंग बैठा कर लिख लीजिएगा, बीच में आप थोड़ा टीचर का मूड आपका डिपेंड हो जाएगा। पहला पेज जैसे पलटेगा आपका राइटिंग बहुत अच्छा रहेगा तो टीचर भी देख के थोड़ा सा उसका मतलब आपके प्रति आपका बढ़ जाएगा कि मतलब पढ़ने वाला बच्चा है। उसके बाद बीच में थोड़ा सा चल जाता है, ठीक है। तो उस प्रकार से अपने दिमाग से थोड़ा लगा लीजिएगा, मेरे मैंने जो दिमाग लगाया था आपको बता दिया। तो राइटिंग भी बहुत डिपेंड, बहुत मायने रहता है और पेपर भी साथ में भरना है। कम से कम तीस, तीस पेज का अगर पेपर है तो उसमें कम से कम एवरेज आपको बाईस तेईस, तेईस पेज लिखना ही लिखना पड़ता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ आप करके कम से कम Patliputra University में तो अच्छा नंबर ला सकते हो। पढ़ना तो पढ़, पड़ता ही है, लेकिन जो चीज़ आप नहीं भी जानते हो उसको बैठा के जरूर लिख के आइएगा। ये नहीं कि क्वेश्चन कुछ पूछ रहा है आप कुछ और लिख दे, नहीं, उसी टॉपिक पे थोड़ा बहुत कुछ जानते हो अपने से बना बना के भी लिख के पेपर भरिएगा ना तो नंबर मिल जाता है। पेपर छोड़ के मत आइएगा, क्योंकि टीचर को भी नंबर देने के लिए टीचर चाहता है आपको नंबर दे ग्रेजुएशन में, लेकिन जब आप पेपर भर के ही नहीं आइएगा तो आपको नंबर मिलेगा कहाँ से। तो इस पर इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कम से कम पेपर भर के आइएगा कि टीचर को आपको कम से कम फेल ना करे, नंबर अच्छा से टीचर देना चाहता है, खुल के देना चाहता है। लेकिन कितने बच्चों को मैं देखा हूँ कि पेपर में कुछ लिख के ही नहीं आता है। बहुत सारे टीचर मेरे को बताते हैं कि अधिक मैं जो पेपर, बहुत सारे टीचर ये बोलते हैं कि मैं जब पेपर चेक करता हूँ, टीचर ये बात बोलते हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, तो बोलते हैं कि मैं जब पेपर चेक करता हूँ तो मैं ये कोशिश करता हूँ कि ना अधिक से अधिक बच्चों को मैं पास करा दूं, मतलब फेल किसी को ना कराऊं। लेकिन उस केस में वो देखते हैं कि बहुत सारे बच्चे पेपर लिखे ही नहीं है पास कराने लायक। तो जब पास कराने लायक आप लिखेंगे ही नहीं तो टीचर अपने घर से थोड़ी उसमें लिख के नंबर आपको दे देगा। तो कम से कम कुछ भी अगर लिखिएगा ना, पेपर भर के आइएगा तो टीचर आपको एवरेज नंबर दे के पास करा देता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान रखना है। बस वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और आपके लिए स्पेशली वीडियो बनाया है तो पाटलिपुत्र के जितने बच्चे हैं जो भी देख रहे हैं अपने हर जगह पे शेयर कर सकते हो, जो भी आपका सोशल मीडिया, प्लीज भाई को सपोर्ट करिए। और जो भी क्वेश्चन होगा इस वीडियो के नीचे कमेंट करना, जरूर उसका रिप्लाई मिलेगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।